आप सभी का स्वागत है एक ब्रांड न्यू वीडियो में LearnIT के। आप सभी का स्वागत है आपके अपने LearnIT channel में। आज हम बात करेंगे टॉपिक टू के बारे में, जो कि है sexual reproduction in flowering plants के अंदर। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा टॉपिक वन नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके आप इलेवेंथ हिंदी का टॉपिक वन देखें, जिससे आपको पता पड़ेगा कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स के कितने टाइप्स होते हैं और उनके अंदर anther का डेवलपमेंट या pollen grains का डेवलपमेंट कैसे होता है। तो स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक से, जो कि है फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट, जिसे हम तीन नाम से जानते हैं। पहला है pistil, gynoecium या carpel. अगर हम डायग्राम की तरफ देखें तो यहाँ पर ये तीन चीज़ों में डिवाइडेड है। पहला है stigma ऊपर ही ऊपर, बीच में है style जो कि एक ट्यूब जैसा है, और थर्ड में आता है ovary. ओवरीज के अंदर आपको बहुत सारे ovules मिलेंगे, वो डिपेंड करता है किसी भी फ्लावर्स के अंदर या प्लांट पे। उसके अंदर एक से लेकर डिफरेंट टाइप के ovules प्रेजेंट हो सकते हैं या डिफरेंट क्वांटिटी में ovules प्रेजेंट हो सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक से, विच इज stigma. Stigma क्या करता है? Stigma का सिर्फ यही काम है कि वो pollen grains को अपने ऊपर रिसीव करता है फर्टिलाइजेशन कंप्लीट करने के लिए। Style का क्या काम है? Stigma और ovary की कनेक्टिंग लिंक है, मतलब जो pollen grains stigma पे आते हैं वो ट्यूब के रूप में style से होते हुए कहाँ तक पहुँचते हैं? Ovary तक पहुँचते हैं। अब बात करते हैं थर्ड टॉपिक की, विच इज़ ovary. Ovary एक स्वॉलन रीजन है, सूजा हुआ रीजन है। कहाँ पर प्रेजेंट है? तो नीचे ही नीचे, which is known as base. और इसके अंदर आपको बहुत सारे या एक ovules देखने को मिलते हैं, वो डिपेंड करता है फ्लावर के अंदर। जैसे हमने मेल के अंदर माइक्रोस्पोरेंजियम पढ़ा था, वहीं पे हम फीमेल के अंदर megasporangium पढ़ेंगे, जो कि आगे वाले में टॉपिक्स के अंदर और डिटेल में पढ़ाया जाएगा। तो एक्चुअल पार्ट की बात करते हैं तो megasporangium काय का बना हुआ है? पैरेन्काइमेटस टिश्यू का बना हुआ है। और इसके अंदर एक और चीज़ प्रेजेंट होती है, न्यूक्लियस, यानी ओव्यूल के पास में जितने भी सेल्स बने हुए हैं उस पूरे को हम कहते हैं न्यूक्लियस। ये थिन और मैसिव होता है, बहुत ज़्यादा साइज में होता है, और अगर वो थिन है तो उसे टेनुन्यूक्लिएट बोलते हैं, जो कि एक एग्जाम्पल है कंपोजिट फैमिली का। और अगर वो बहुत ज़्यादा है, मैसिव है, तो उसे क्रैसीन्यूक्लिएट कहते हैं, जो कि एग्जाम्पल है क्रैसुएशन फैमिली का। अब आगे बढ़ने से पहले हम पहले ये पता कर लेते हैं कि स्ट्रक्चर क्या है बेसिकली pistil और ओव्यूल का। और pistil जो कि एक फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, उसका एक पार्ट है ओव्यूल। तो pistil हमने डिवाइड कर रखा है पहले ही तीन भाग के अंदर, पहला है stigma, दूसरा है style और तीसरा आता है ovary. तो ovary को अगर आप डिटेल में पढ़ते हो तो उसको कहते हैं हम ओव्यूल। Ovary के अंदर प्रेजेंट होता है ओव्यूल। यहाँ पर दो स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे आपके। लेफ्ट साइड में एक इरेक्ट इमेज है पूरे के पूरे फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की, और राइट साइड में आपको एक इन्वर्टेड इमेज मिलेगी जो कि सिर्फ एक एनलार्ज्ड वर्जन है ओव्यूल का।
तो पहले स्ट्रक्चर में देख लेते हैं हम। ऊपर ही ऊपर आपको मिलेगा stigma, जहाँ पर pollen grains आके अटैच होंगे। सेकेंड style, pollen grain से जो जर्म्स सेल्स निकलेंगे वो style से होते हुए कहाँ तक जाएंगे, ओव्यूल तक जाएंगे। अब ovary के अंदर प्रेजेंट जो ओव्यूल है उसका एक स्ट्रक्चर हमने कहाँ पर देख रखा है, राइट साइड में। राइट साइड में अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर जो स्ट्रक्चर है फ्रॉम द लेफ्ट साइड और राइट साइड उसको इन्वर्टेड कर रखा है, मतलब जो चीज़ें वहाँ पर सीधी है इरेक्ट इमेज में तो राइट साइड में वो सारी उल्टी हो जाएगी। अब इसको भी डिवाइड कर रखा है बहुत सारे पार्ट्स के अंदर। अब जो ओव्यूल है उसको सेफ रखने के लिए कुछ लेयर्स बनी होती हैं जिसको हम बोलते हैं इंटीग्यूमेंट्स। इंटीग्यूमेंट्स बेसिकली बहुत सारे टाइप्स के होते हैं जो हम आगे पढ़ेंगे, पर पहले ये डिसाइड कर लेते हैं कि इसके अंदर कितने टाइप्स के एंड होते हैं, यानी छोर। एक साइड की बात करते हैं जहां से pollen grains की एंट्री होगी, मतलब जर्म सेल्स की एंट्री होगी, उस एंड को बोलते हैं माइक्रोपाइलर एंड। और जिस साइड से कोई एंट्री नहीं होगी और वो जहां से ब्लॉकेज रहेगा उसको बोलेंगे चेलेजल एंड। अंदर की साइड देखते हैं एक ओव्यूल के अंदर, तो वहां पर हमको एट सेल्स दिखते हैं, तीन तीन और दो के बंच में। ऊपर वाले तीन सेल्स को हम बोलते हैं साइनर्जिड्स और एग सेल्स, मतलब दो साइनर्जिड्स होते हैं और एक एग सेल होता है। नीचे की साइड में आपको दिखते हैं तीन ग्रीन कलर के ऑप्शंस जिसको बोलते हैं antipodal cells, और बीच में मिलते हैं दो सेल्स जिसको बोलते हैं polar nuclei. सभी का अलग-अलग महत्व है जो हम आगे जाके और डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं इंटीग्यूमेंट्स के बेसिस पे ovules को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, जो कि डायग्राम में आपको दिखेगा दो पार्ट्स, एक को बोलते हैं जिम्नोस्पर्म्स, एक साइड को बोलते हैं एंजियोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स के आसपास कुछ भी फ्रूट जैसा शेप नहीं होता है या कवरिंग नहीं होती किसी की। एंजियोस्पर्म्स के आसपास कवरिंग होती है, मतलब इंटीग्यूमेंट्स के आसपास भी आपको बहुत सारे मास ऑफ सेल्स मिलेंगे। तो पहला पार्ट करते हैं हम, जो कि टॉपिक है जिसको बोलते हैं यूनिटेगमिक। यूनिटेगमिक के अंदर एक इंटीग्यूमेंट्स मिलता है जो कि हमको हायर डाइकोट्स के अंदर देखने को मिलता है, जैसे कि एग्जांपल है कॉम्पोसिट और जिम्नोस्पर्म्स। सेकेंड जो टॉपिक है वो है बिटेगमिक। बिटेगमिक मीन्स टू। इसके अंदर आपको दो इंटीग्यूमेंट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि हम मोनोकोट्स या डाइकोट्स के अंदर देख सकते हैं। एग्जाम्पल है क्रूसीफेर एंड मेल्वेसी। तीसरा आता है ट्रिटेगमिक, जिसके नाम से ही पता पड़ता है कि ये क्या है, तीन इंटीग्यूमेंट्स होंगे, जैसे कि एस्फोडेलस के अंदर। और लास्ट आता है एटेगमिक, जो बिना किसी इंटीग्यूमेंट्स के होता है और आपको देखने के मिले, देखने में मिलेगा ये सेंटलम के अंदर, लॉरेंथस के अंदर, जीरियोसोमा के अंदर और ओलेक्स के अंदर।
तो नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो डिटेल में पढ़ते हैं ओव्यूल के बारे में। तो पहला पार्ट आता है चेलेजा। अब जहां पर इस डायग्राम के अंदर चेलेजा लिखा है वो चेलेजा एंड एक प्लेस है या ओरिजिन की जगह है जहां से इंटीग्यूमेंट्स का डेवलपमेंट चालू होता है और इंटीग्यूमेंट्स क्या करते हैं, कवर करते हैं किसी भी ओव्यूल को या बचाते हैं किसी भी ओव्यूल को अननेसेसरी फर्टिलाइजेशन से। सेकेंड बात करते हैं इसके जस्ट अपोजिट में, चेलेजल एंड के जस्ट अपोजिट में लिखा हुआ है माइक्रोपाइलर एंड। माइक्रोपाइलर एंड एक होल है, एक पोर है जहां से जर्म सेल्स की एंट्री होती है और यहां पर एंड को बोलते हैं माइक्रोपाइलर एंड। अंदर की बात करें तो अगर न्यू ovules के जितने भी सेल्स हैं उसको जो नरिश करती है वॉल उसको बोलते हैं एंडोथीलियम। और अगर हम बात करें कि इंटीग्यूमेंट्स और क्यूटिकल के, इंटीग्यूमेंट्स और न्यूक्लियस के बाहर की जितनी भी चीज़ें हैं उसको हम बोलते हैं क्यूटिकल। एक स्पेशल चीज़ है जिसको बोलते हैं कैस्टर बीन्स के अंदर, जो कि फैमिली रिसिनस में आता है। यहाँ पर माइक्रोपाइलर रीजन कन्वर्ट हो जाता है एक स्ट्रक्चर में जिसको बोलते हैं कैरंकल। और कैरंकल मेनली एब्जॉर्प्शन करता है वाटर का और सीड को जर्मिनेट होने में मदद करता है। एक और चीज़, ये शुगरी सब्सटेंस का बना होता है, इसीलिए जो एंट्स होती हैं, चींटियाँ, वो इसके सीड को डिस्पर्स करने में मदद करती है। ovules को फॉर्म को डिटेल में पढ़ने के लिए हमको छः टाइप्स के फॉर्म्स पढ़ने पड़ेंगे। पहले की बात करें तो नाम होता है ऑर्थोट्रोपस, जिसको हम इरेक्ट भी बोलते हैं। सेकंड है एनाट्रोपस, थर्ड इज हेमियानाट्रोपस, फोर्थ एम्फीट्रोपस, कैम्पाइलोट्रोपस और लास्ट में आता है सिर्सिनोट्रोपस। तो पहले डिटेल में बात करते हैं ऑर्थोट्रोपस के बारे में। बेसिकली इसकी जो स्ट्रक्चर है वो आपको डायग्राम से पता पड़ेगा कि इसका स्ट्रक्चर स्ट्रेट पोजीशन में आता है। इसमें सभी इलम, चैलेजा, माइक्रोपाइल एंड सब एक ही लाइन में प्रेजेंट है। यहाँ पर सेकंड जो टॉपिक है वो है एनाट्रोपस, जो बहुत कॉमन है और लगभग सभी के अंदर आपको एनाट्रोपस टाइप का कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलेगा। इसकी बॉडी ओव्यूल इन्वर्टेड होता है, मतलब उल्टा होता है। ओव्यूल फ्यूज होता है फ्यूनिकल से और फ्यूनिकल एक रिजिड सरफेस बनाता है रेफे के नाम से। हिलम और माइक्रोपाइल क्लोज होते हैं फ्यूनिकल के। चेलेजा अपोजिट साइड में होता है माइक्रोपाइल के, मतलब माइक्रोपाइल अलग अपोजिट साइड साइड पे होगा और चेलेजा अपोजिट साइड पे होगा। और ये बहुत ही कॉमन टाइप का ओव्यूल है। अगले टॉपिक पे जाते हैं तो यहाँ पर हमें चार इमेजेस देखने को मिलती है। तो पहले के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है हेमियानोट्रोपस। हेमियानोट्रोपस की जो बॉडी है वो 90 डिग्री पे होती है, मतलब ओव्यूल 90 डिग्री पे होता है फ्यूनिकल से। एम्फीट्रोपस की जो बॉडी होती है इसके अंदर ओव्यूल और एम्ब्रियो से कर्व्ड हो जाते हैं।
लास्ट सेकंड बात करते हैं तो कैम्पाइलोट्रोपस मिलता है। यहाँ पर एम्ब्रियोसेक एक स्ट्रेट लाइन में आता है पर बॉडी कर्व्ड हो जाती है, मतलब हिलम, चेलेजा और माइक्रोपाइल आपस में पास में आ जाते हैं। लास्ट आता है सिर्सिनोट्रोपस। ये क्या करता है, इसमें जो फ्यूनिकल है वो बिल्कुल 360 डिग्री से ज़्यादा कर्व्ड कर जाता है, मतलब ओव्यूल 360 डिग्री ज़्यादा टर्न करता है, जिसके कारण फ्यूनिकल बिल्कुल इसके आसपास राउंड बना लेता है या कॉइलिंग कर लेता है। तो नेक्स्ट टॉपिक के पास चलते हैं और स्टार्ट करते हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एनाट्रोपस टाइप का ओव्यूल, जिसको हम इन्वर्टेड भी बोलते हैं। ये बहुत ही कॉमन देखने को मिलता है, इसीलिए इसके बारे में डिटेल में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। राइट साइड में आपको एक डायग्राम देखने को मिलेगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव के भी, तो इसको आप डिटेल्ड तरीके से देख लें, कौन सा ऑप्शन, कौन सा ऑर्गन, कौन सा पार्ट कहाँ रहता है। ऊपर ही ऊपर आपको देखने को मिलेगा चेलेजा, फिर रेफे, फिर two polar nuclei, synergids, vascular strands, funicle. Left side में आपको मिलेंगे nucellus, integuments, antipodal cells, central cells, embryo sac, egg and micropyle. अब इनमें से जो मेन पार्ट्स हैं, जिसको हम एनाट्रोपस मतलब स्ट्रक्चर बोल सकते हैं ओव्यूल का, हम अभी सेल के मतलब ओव्यूल के अंदर की बात नहीं करेंगे, उसके आउटर कवरिंग की बात करेंगे, या पूरे ओव्यूल के अंदर जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, पार्ट्स होते हैं, जो रिप्रोडक्शन के पहले काम आते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तो पहला टॉपिक आता है फ्यूनिकल। अब फ्यूनिकल है क्या? फ्यूनिकल को डायग्रामेटिकली लिखा हुआ है फ्यूनिकुलस, तो दोनों सेम है। द ओव्यूल अटैच होता है प्लेसेंटा से, मतलब प्लांट के एक पोर्शन से, जिसको हम बोलते हैं फ्यूनिकल। फ्यूनिकल के बाद में आता है हिलम। हिलम क्या करता है? हिलम फ्यूनिकल और रेफे को बीच में बॉन्डिंग बना के रखता है, ओव्यूल के बीच में बॉन्डिंग बना के रखता है, जिसके कारण फ्यूनिकल और ओव्यूल आपस में जुड़े हुए रहते हैं। नेक्स्ट आता है इंटीग्यूमेंट्स के बारे में। तो इंटीग्यूमेंट्स हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ये चार टाइप के होते हैं। और ये क्या करते हैं, प्रोटेक्टिव कवरिंग बनाते हैं या लेयर बनाते हैं, किसके आसपास, ओव्यूल के आसपास। ये हो सकती है एक सिंगल वॉल बनी हो या सिंगल लेयर की हो, या तो ये डबल लेयर हो सकती है, या विदाउट लेयर भी हो सकती है, डिपेंड करता है कि वहाँ इंटीग्यूमेंट प्रेजेंट है या नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं तो आता है माइक्रोपाइल। माइक्रोपाइल क्या है? चेलेजल का जस्ट अपोजिट जो एक स्मॉल सी ओपनिंग है, जिसके कारण से जो pollen grains के स्पोर्स हैं वो एंटर करेंगे या जर्म सेल्स एंटर करेंगे और फर्टिलाइजेशन में मदद करेंगे, तो उस पोर्शन को बोलते हैं या उस एंड को बोलते हैं माइक्रोपाइल या माइक्रोपाइलर एंड। माइक्रोपाइल के जस्ट अपोजिट मिलेगा आपको चेलेजा। अब चेलेजा क्या करता है, बेस रिप्रेजेंट करता है या लोअर पोर्शन रिप्रेजेंट करता है। और लास्ट में मिलता है ड्यूकेलस। ड्यूकेलस क्या है? टिश्यू है जो एम्ब्रियोसेक को कवर करके रखती है आसपास से।
तो अब हम बात करते हैं एम्ब्रियो सेक के बारे में, जो कि एक पार्ट है किसका, ओव्यूल का। इसको हम एक और नाम से जानते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। डायग्राम से पता पड़ेगा कि ये दो एंड से चल रहा है, एक साइड में है चेलेजल एंड और एक साइड में है माइक्रोपाइलर एंड। तो पढ़ते हैं ओव्यूल के अंदर होता क्या है और ovules क्या है। ओव्यूल सिंगल एम्ब्रियो सेक है जो बनता है मेगास्पोर से। हमने anther पढ़े थे, माइक्रोस्पोर से जर्मिनेट होते थे क्योंकि वो छोटे हैं, माइक्रोस्पोर नाम था उनका। और यहाँ पर ओव्यूल के अंदर जो एम्ब्रियो सेक बनता है उसको कहते हैं हम मेगास्पोर। ये बेसिकली सिंगल न्यूक्लिएटेड और सेवन सेल्ड होता है, मतलब टोटल में एट सेल्स मिलके बनते हैं। अब इसके अंदर कितने पार्ट्स होते हैं बताता हूँ। एग अपैरेटस होता है पहला, जो कि माइक्रोपाइलर एंड पे आपको देखने को मिलेगा, और इस एग सेल के साथ में आपको दो सिनर्जिड्स भी मिलते हैं। तो टोटल हो जाते हैं नीचे की साइड में माइक्रोपाइलर एंड में थ्री सेल्स। इन तीन सेल के साथ में एक और अपैरेटस जुड़ा होता है जिसको हम बोलते हैं सिनर्जिड्स। ये सिनर्जिड्स क्या है? एक थिकनिंग है जो माइक्रोपाइलर एंड पे होती है और यहाँ से पोलन ट्यूब की एंट्री होती है, मतलब एंटीपोडल या चेलेजल एंड से कभी भी पोलन ट्यूब की एंट्री नहीं होगी। किस साइड से होगी? सिर्फ फिलीफॉर्म अपैरेटस की साइड से ही होगी। और उसके बाद में बात करते हैं तो बीच में आपको दो सेल्स चिपके हुए मिलेंगे जो टू हैप्लोइड न्यूक्लियाई भी कहलाते हैं, और कहाँ पर है वो? सेंटर में प्रेजेंट है। तो ये टोटल मिला के बनता है एक फीमेल गैमेटोफाइट का एम्ब्रियो सेक। तो अब हम बात करते हैं मेगास्पोरोजेनेसिस के बारे में। ये सेम माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का ही एक दूसरा पार्ट है। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस हमने पढ़ा था मेल anther के लिए और यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं फीमेल के लिए। तो अगर मेगास्पोर बनता है मेगास्पोर मदर सेल से, तो हम बोलेंगे उसको मेगास्पोरोजेनेसिस को। और यहाँ पर मेगास्पोर मदर सेल्स को हम एक और नाम से जानेंगे जिसको बोलते हैं एमएमसी। अब कहाँ प्रेजेंट होता है एमएमसी? तो प्रेजेंट होता है माइक्रोपाइलर रीजन में न्यूक्लियस के। बेसिकली ये लार्ज सेल होते हैं और कंडेंस साइटोप्लाज्म होता है, यानी डेंस साइटोप्लाज्म होता है, और न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर। यहाँ पर एमएमसी मियोसिस डिवीजन करता है या मियोसिस टाइप ऑफ डिवीजन करता है और क्या बनाता है? चार मेगास्पोर का फॉर्मेशन करता है। लगभग सारे फ्लावर्स के अंदर अप्रोक्सीमेटली मेजोरिटी के अंदर हम जब बात करते हैं तो मेगास्पोर में से एक ही मेगास्पोर फंक्शनल होता है, बाकी जो भी तीन बनते हैं साथ में, मतलब एक चार के हिस्से में से एक ही मेगास्पोर फंक्शनल होता है और बाकी तीन डीजनरेट हो जाएंगे, यानी ख़त्म हो जाएंगे। अब आगे जाके ये फंक्शनल मेगास्पोर क्या बनाता है? फीमेल का गैमेटोफाइट बनाता है या डेवलपमेंट करता है पूरा का पूरा एम्ब्रियो सेक का।
आगे जाके अगर सिंगल एम्ब्रियोसेक बनता है एक सिंगल माइक्रोस्पोर से, मेगास्पोर से सॉरी, तो उसको बोलते हैं माइक्रोस्पोरिक डेवलपमेंट। तो अब हम बात करते हैं डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन का मेगास्पोरोजेनेसिस के अंदर, मतलब एम्ब्रियोसेक का फॉर्मेशन होता कैसे है। तो जब हम बात करते हैं बेसिक स्ट्रक्चर का, तो उस टाइम पे न्यूक्लियस मेगास्पोर मदर सेल्स के अराउंड में फैला हुआ होता है और एमएमसी उसके जस्ट सेंटर में होता है। यहाँ पर एमएमसी मतलब मेगास्पोर मदर सेल्स क्या करता है, डिवीजन करता है एक से दो में। तो जब वो दो में होता है तो उसको बोलते हैं मेगास्पोर डायड। अब मेगास्पोर डायड आगे जाके और कन्वर्ट होता है और चार में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको बोलते हैं मेगास्पोर tetrad. ये जो मेगास्पोर tetrad है वो उनमें से तीन लगभग डीजनरेट हो जाते हैं और कोई एक लगभग कोई एक आगे जाके फॉर्म करता है किसका, एम्ब्रियोसेक का। यहाँ पर सिंगल मेगास्पोर tetrad जो कि अब चार में से एक ही फंक्शनल रहा है और तीन डीजनरेट हो गए, वो जाके एक के दो में, दो के चार में और चार से आठ सेल्स में कन्वर्ट होते हैं और कई का फॉर्मेशन करते हैं, डिफरेंट बॉडीज का फॉर्मेशन करते हैं। तो आखिरी का जो स्ट्रक्चर है वहां पर आपको दिखेगा दो एंड, चैलेजल और माइक्रोपाइलर एंड, जो हम अभी तक पढ़ते आ रहे हैं कंटिन्यूस। तो चैलेजल एंड पे तीन antipodal cells होते हैं, मिडिल में दो polar nuclei होती है, नीचे ही नीचे आपको तीन सेल्स मिलेंगे, एक होता है एग और synergies. यहाँ पर फिलीफॉर्म अपैरेटस सिर्फ एक पोर्शन है, एक ऐसा डेंस मटेरियल से बना हुआ जिससे सिर्फ pollen grains की एंट्री होगी, इसलिए वो सिर्फ एंट्री पॉइंट है, वो कोई सेल नहीं है। इसीलिए ऊपर के जितने भी सेल्स हैं उनको आप गिनोगे तो टोटल कितने होंगे, वो एट इन क्वांटिटी होंगे। तो एक एमएमसी से मतलब मेगास्पोर मदर सेल से आगे जाके वो कन्वर्ट कितने में हो जाएगा, एट सेल में हो जाएगा। तो अब बात करते हैं एम्ब्रियोसेक के फॉर्मेशन के बारे में। वैसे तो एम्ब्रियोसेक के फॉर्मेशन का डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन हम देख चुके हैं और हमें समझ में आ गया होगा कि कैसे रिप्रोडक्शन का एम्ब्रियोसेक का फॉर्मेशन होता है। तो बात करते हैं हम इसकी स्टेप्स के बारे में। तो मैं आपको स्टेप्स बताते जाता हूँ, आप डायग्राम के थ्रू भी उसको समझ सकते हैं, थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके। तो पहला है न्यूक्लियस फंक्शनल मेगास्पोर के अंदर माइटोसिस की प्रोसेस होती है जिससे हमें टू न्यूक्लियाई देखने को मिलते हैं। अब जैसे ही डिवीजन होता है तो दोनों अपोजिट पोल पे चले जाते हैं और इनको कहते हैं हम टू न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियोसेक। आगे जाके टू न्यूक्लिएटेड के अंदर सिक्वेंशियल माइटोटिक न्यूक्लियर डिवीजन होता है जो फॉर्मेशन करता है फोर टेट्रेड्स के अंदर, और ये फोर टेट्रेड्स आगे जाके एट न्यूक्लिएटेड स्टेज में कन्वर्ट होते हैं एम्ब्रियोसेक के। न्यूक्लियर डिवीजन जब भी होता है तब कोई भी सेल वॉल का फॉर्मेशन नहीं होता है। जैसे ही एट न्यूक्लिएटेड स्टेज पे आता है तब जाके सेल वॉल का फॉर्मेशन होता है, क्योंकि वहां पर हम डिफरेंट डिफरेंट गैमेटोफाइट के अंदर, एम्ब्रियोसेक के अंदर अलग-अलग चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना चालू कर देते हैं।
छः, आठ में से छः न्यूक्लियस जो होते हैं उनके आसपास सेल वॉल का फॉर्मेशन हो जाता है और दो के आसपास सेल वॉल का फॉर्मेशन नहीं होता। जिनके आसपास सेल वॉल का फॉर्मेशन नहीं होता है उनको बोलते हैं polar nuclei. बाकी सारे जितने भी antipodal cells देखे होंगे आपने या जितने भी synergies या एग सेल देखा होगा उसके अंदर आपको क्या मिलेगा, सेल वॉल का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। अब कहाँ प्रेजेंट होता है polar nuclei? तो जस्ट सेंटर में, सेंट्रल सेल जहाँ पर बोलते हैं वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं आपके two polar nuclei which is made up of haploid cells. Next बात करते हैं तो माइक्रोपाइलर एंड में आपको तीन सेल्स फ्यूज करे हुए मिलेंगे जिसको हम बोलते हैं एग अपैरेटस। और एग अपैरेटस के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक तो दो सेल्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं synergies और उसके साथ एक और सेल मिला हुआ होता है जिसको बोलते हैं एग सेल। तो टोटल मिला के दो synergies और एग सेल मिला के बनाते हैं पूरा एग अपैरेटस। अब एग अपैरेटस के साइड में ही आपको एक और स्पेशल चीज़ मिलेगी जिसको बोलते हैं फिलीफॉर्म अपैरेटस। ये फिलीफॉर्म अपैरेटस क्या करता है, पोलन ट्यूब्स की एंट्री में, गाइडिंग में मदद करता है अंदर आने के लिए। तीन सेल्स और होते हैं जो कहाँ पर मिलेंगे आपको, चैलेजल एंड पे मिलेंगे, जिसको हम बोलते हैं antipodal cells. तो देखा जाए तो यहाँ पर एक टिपिकल एंजियोस्पर्म के एम्ब्रियो को तो वहाँ पर सेवन सेल्स होते हैं और एट न्यूक्लिएटेड मटेरियल मिलता है जब मैच्योरिटी हो जाती है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी आया है तो एक बार और आप इस वीडियो को रिपीट में देखें। जो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन था इसके पहले उसमें मैंने आपको समझाने की बहुत सिंपल तरीके से कोशिश की है। अगर आपको तब भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट कर सकते हैं नीचे, मैं उसको सॉल्व करने के लिए और आपको और अच्छा वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे दूसरे स्टूडेंट्स के साथ में शेयर करें और हाँ, हमारे LearnIT channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें।